क्या हुआ केदार, तुम से ऐसा रूख क्यों गए? गुरुदियम, इस गाउ में भिख्षा मांगने नहीं जा सकता। केदार, अब तुम एक भिख्षू हो, और भिख्षू हर वियोदा भास्ते उपर गोता है। वो ये तय नहीं करता, कि जो जीवन में आ रहा है, वो उसे स्विकार है या नहीं? अभी तु, लोगों में रहकर, स्थिर और शान्थ, जीवन में जो भी आता है, वो उसे स्विकार करता है। ये पीता हुआ कल है, इसे मैं छोड़ा आया हूँ। केदार, बीद गई, वो बात गई, अब तुम्हारा पूंजन्व एक भिक्षू के रूप में हुआ है। भूत काल से निर्भीक हो जाओ, अब तुम्हारा जीवन इस समय इसी दिशा में है। और केदार, भिक्षा हम सिर्फ पेट भरने के लिए नहीं मांगते। बलकि साधारन लोगों के रुपांतरन का ये शुबवसर हमारे पास आता है। आप। ओम भागवते बिक्षाम देह। क्या हुआ पुत्री? सबस्ट तुम? कप्टी? निरलज? तेरा साहस कैसे हुआ केदार? तेरी हिम्मत कैसे हुई इस गाउं में आने की? आज मैं तेरे टुकडे टुकडे कर दूंगा केदार? ये आप क्या कर रहे हैं? ये एक भिक्षू है भिक्षू नहीं है ये! मेरी बेटी का भूटा हुआ भाग ये? गत्वर्ष इसने मेरी पुत्री से विवाह किया और अब भिक्षू बन गया भिक्षू बने ये और सारी मुसीवते सहन करे मेरी पुत्री इसके माबापने सारे दोश मेरी पुत्री पर मढ़ दी और यहां मरने छोड़ गए नाश कर दिया इसने मेरी पुत्री का जीवन तुझे अगर विशू ही बनना था तो विवाह क्यों किया? जब मैने विवा किया मुझे मुक्ति के माद की कोई जानकारी नही सी जीवन के दुखों से मुक्ति पाना चाहता हूं शान्ती चाहता हूं पिर मुझे बुद्ध के उपदेश तुनने का सुवशर मिला और मेने गुरुदेव ने मुझे विख्षुक बना कर दिख्षा दी तो इसने तेरी बुद्धी प्रष्ट की या सद बुद्धी मैं तेरी बातों में नहीं आने वाला तु अपने उत्तर ताइत्व से भाग खड़ा हुआ भगोडे दरपोक तुझे वो दुखताई लगने लगी संसार छोड़ा इसने सुखु का त्याग किया इसने मो माया काम प्रोध इन सभी का परित्याग किया और फिर भी आपको यह दरपोक लग रहा और नहीं तो क्या नहीं यह सासी है संसार में चारो और पहले माया जाल को तोड़कर यह मुक्ती की और बढ़ा इसके लिए बहुत शक्ती की आवशक्ता होती है हर किसी के बस की बात नहीं है लिए आप अपने क्रोध को शान्त कीजिए और बिचारिये यदि यह आपकी पुत्री के साथ रहता तो उसे हमेशा दुखी देता कम से कम आपकी पुत्री को इन दुखों से तो मुक्ती मिली यह सब उल्टी सीधी बाते तुमने इसे सिखाई है नहीं छडूँगा तुम्हें अरे यह क्या कर रहे है यह मोगराना है इनकी वानी से कितने बड़े भूले भटकों को रहा मिली है क्रिपा कर आप जाईए यहां से मेरी पुत्री का संसार उजाडने वाले तू भी इस संसार में नहीं रहेगा कर दो लगे कितने बदोजाएपरा नहीं से सामेक कर दो लो लो दो रहेगा मौन कर दो दो ड्मधंजा इस संसार को जाम रहे पर बड़ेज़ल मौन कर दो पूर रहेगा यह जो प्षबम अरे बड़े वह उत्स अंप आवशरा आप लाइबुत, आप हर दिन भिख्षा टन करने जाते हैं, फर दिन उपदेश देते हैं, आपके आयू अधिक हो चलिये, आप एक स्थान पे बैठ साधना करना चाहेंगे? क्या आपको लगता है कि इन सारे भिख्षों का निदेतरवत अब किसी और के हाथों में सौपा जाए? मुझे उसकी चिन्ता नहीं आनन्द, मेरे खोज़े हुए मार्क पर, मेरा दाहिना और बाहिना पैर मेरे साथ चल लगे, और वही सबको सामन जसे से एक साथ लेकर चलेंगे, मेरे मुक्टी के मार्क पर, सर्व प्रधम चलने वाले पही दोनों होंगे, एक मेरा स्यना पती, सरीपुत्थ, और दूसरा मुगलान, इस पश्ट, निडर, मेरा दाहिना पैर सरीपुत्था है आनंद, और मेरा पाया पैर मुगलान, अरम सबूठ, आरम सबूठ, परदियो, मुगलान, मुगलाना हमारे बीच में नहीं रहे गुर दियों मुगलाना के अंतिम संसकार के लिए मैं चाहूंगा मुगलाना ने संकी बहुत सिवा की उन्हें अश्वों से विदाना करें मुगलाना इस जुआला के समान नेडर थे साहसी और सपश्ट वक्ता थे मुगलाना के जीवन से आप सभी को प्रेड़ना मिलेगी मुगलाना जैसे ग्यानी कभी नहीं मरते अपितू एक उड़जा बन सदेव हमारे साथ रहते हैं मुगलाना के अस्तियों पर एक इस्तूप बनाया जाएगा जिससे आने वाले काल में भी उनकी सुनती अमिट रहे अमारे बुदह अलां प्रणाम प्रणाम प्रभुजी, प्रणाम आईे आई आई ये इस पेड़ के नीचे कुछ पल के लिए विश्राम कीजिए आईए ना विश्राम कीजिए आईए जी बुद्ध थोड़ी दर यहां विश्राम कीजिए फिर्पया चुब देश मत दीजिएगा आप पहले सी ठके हुए हैं आनंद परमसत्य का ग्यान आताश मेंने मनुष्य के रिदय में होता है क्या आप सभी पंच शील का पालन करते हैं तो आज हम सब मिलकर एक प्रण लेते हैं कि अपनों से छुटों से हम निर्मलता का वहवार रखेंगे अपनों से जो व्रद्ध हैं उनसे दया का भाव रखेंगे जो प्रयतन शील हैं उनसे सहानु भूती का भाव रखेंगे और जो निर्बल है चाहे वो बुरा ही क्यों ना हो उससे उदारता का भाव रखेंगे ठ्यान रहे हमारे जीवन में कभी ना कभी ये सभी दशाएं आती हैं प्रभू, कभी-कभी हम ना चाहते हुए भी नीच व्यवहार और प्रवर्ति में वापस गिर जाते हैं यदि ये भाव आपके अंतर में आया और फिर भी आप नीच प्रवर्तियों में गिरे तो स्वयम ही समभल जाएंगे जो हम है और दुक हमारे जीवन में चाहिऑ की तरह चलेगा जैसे बैल के पग रखते ही बैल-गाड़ी उसी दिशा में घसिटती जाती है और यदि हम अच्छी सोच रखेंगे तो हमारे कर्म भी अच्छे होंगे और सुख सदेव हमारे जीवन में च्छाया की तरह चलेगा यदि जीवन का निचोड कुछ और हो तो क्या होगा माहत्मा? अन्त में तीन बाते ही महत्वपूने हैं पहली, क्या हम सय रिदय से फ्रेम कर सकते हैं? दूसरी, क्या हम पूनते जी सकते हैं? और तीसरी, क्या हम गहराई में जाकर सब कुछ छूड सकते हैं? बुद्ध, नाला गाउं से समेरचंद, गुरुदेव शरीपुत का समाचार लेकर आये हैं हम सभी के जीवन का लक्ष है, जीवन के लक्ष को ढूंडना और वो मार्ग मिलते ही उसके लिए पून रदय और आत्मा से स्वैम को समर्पित कर देना सरीपुता का क्या समाचा लाये हो शमनीर चंत? कुल्देव, सरीपुता, निरवान को प्राप्त होगे बुद्ध नाला पहुशकर गुर्देव अपनी माता की सेवा में दिन रात लगे रहे जिन उनकी माता का दिखान दो गया इसके बाद उनोडे निर्वान लेने का निश्चाह किया और मुझे बुला कर कहा कि मेरे दिर्वान लेने के पश्चाहत मेरे अस्थियों का करस्थ मेरा भिक्चाह पात्र और मेरा भिक्चुका मस्त्र आपको भेड़ कर दिया जाए कुर्दे उस सारी पुक्ता ने मुझसे कहा था कि बुद्ध संसार छोडेंगे उसके पहले मैं ही अपने प्रार त्याग दूगा बुद्ध जब मैंने सरी पुत्र के निर्वान का समचार सुना तो इतना घहरा अगात हुआ कि लगा मुझे लखवा मार गया है मेरे मन में धुगा सा भर गया इतनी कहन्चती पहुची आनन्द क्या सरी पुत्र अपनी मृत्यू के साथ तुम्हारे नीती वचन तुम्हारा ग्यान तुम्हारी समझ तुम्हारा ध्यान तुम्हारी स्वतंत्रदा सब कुछ ले गए नहीं बुत्र ऐसा नहीं जब सरी पुत्र जीवित थे तो वो धरम को पूर्णता जीए उन्होंने सब भिख्चों को दिशा दिखाई सिखाया और सहन दिया अब मोगलाना और सरीपुत्र की जाने के पश्चाथ पूरा संग सूना हो गया आप दिखाते नहीं पुरंतर से कैसे दुखी न होंगे तुम भूल गए आनंद याद है मैंने तुमसे कहा था चन के साथ मृत्यू छाया के समान आती है जो मिले हैं वो बिछडेंगे सभी धर्म नश्वर हैं उनसे लगाव मत रखना चन्म पृत्यू अस्त होना उदय होना इन सब से तुम्हें उपर उठना है सरीपुत्र एक महान शाखा के समान थे उन्होंने पूर्ण करतव्य निष्ठ हो सम्पूर्ण वरक्ष का पूशन किया वो शाखा उस वरक्ष से अभी भी जुड़ी है वो वरक्ष भिक्षों का संग है जो परम ज्यान को साथ रहा चन चन में बाट रहा है अनन्द अपनी आंके खुलोगे तो बावगे सारी पुद्र इन प्रक्षों में चांद में उन मनुश्यों में जिसे उन्होंने शिक्षा दी है तथागत में जिस राह वो गए हैं उसके कणकण में जीवान्त हैं ये मत सोचो की सरीपुत हमें छोड़कर चले गए वो सदेव हमारे साथ हैं मेरे प्रिये भिक्षों सरीपुत निर्वान को प्राप्पूल आज मैं तुम सबसे कहता हूँ अपो दीपो भवे अपना दीपक स्वेम बना स्वेम पर विजय प्राप्प करना असंके युद्धों पर विजय प्राप्प करने से कहीं अधिक है और वो विजय सिर्फ तुमारी है उसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता ना दीवता ना दैत्या ना स्वार्ग ना हिनर्क आज आपने आने में बहुत देर लगा दी आनन्द आज मैं वन के हर एक व्रक्ष से भीट करके आया हर एक व्रक्ष में मैंने सरी पुत्त की छवे को देखा कि अवे करें है हुआ हुआ तुम्हारा नाम सिद्धार्त नहीं, प्रशन होना चाहिए तो कर दो कर दो कर दो कर दो इस विशाल गगन में क्या देखते हैं बुद्ध उन चहरों को देख रहा हूं जो इस प्रकड़ती में विलीन हो गए समा गए आनन्द की गोद्ध आनन्द अब हम यहां नहीं रहेंगे हम वैशाली जाएंगे समय पस्तो बन होते हुए दाया और पाया पैड़ खोने पे भी आपके समान समझसे से चलने वाला कोई ना होगा बुद्ध मोग लाना और सरीपुद का विराम सेह नहीं पारे आप पे क्या बीतरी होगी जो हम से अधिक करूना मैं को मल और पवित्र है अध्भूत सुंदर्य है वेशाली में यहां के मंदिर भी अभूत पूर सुंदर्ता से चमकते हैं आनन्द मैं कुछ दर चपला मंदिर में विश्राम कर लेता हूं क्रिपया कुछ दर यहां विश्राम की जीबुत मैं भीशा टंग करके आता हूं क्रिपया पंची थने चुप के हो गए पंची थने चुप के हो गए आपको कुछ होतो नहीं अचानक पंची गो कर लाफ शांत हो गया और अजीब से चुप्पी हर और छागी हागी और फिर धर्ती बुरी तरह से कंपित हुई बुद्ध ये किसी भ्यांगा प्राल्या का संकेत तो नहीं आनन्द मेरे समय पाकर बैठो कहिए ततागत आनन्द मैंने एक निर्ण लिया है आज से ठीक तीन महापश्चात मैं महापरी निर्वान लूँगा आज से ठीक से ना सुना आज से ठीक तीन महापश्चात मैं महापरी निर्वान लूँगा इन यात्रा के अंतिम चरण में हूँ कभी आपकी सेवा करते हैं कोई भी भूछ उखोई रभू आप दे कैसे त्याग सकते हैं आप तो करूनों मही हैं आप अपने भिख्चों को पीछ मर्दान में कैसे छोड़के जा सकते हैं हम सब पे किर्पर कीजिये एद्यालों हम सब पे दोया कीजिये आनंद मेरी और देखो तुम्हें अपने तथाकत पर विश्वास है तो फिर यही समझ लू कि जो मेरा निर्णा है वो समय के अनुकूल है मैं तीन महापस्चाहत अपना ये देह त्याग दूँगा अपने अशुरु पोच्छो आनंद हैर्य धरू अभी तुम्हारे उपर बहुत बड़ा उत्तरदाईत वे आनंद जाओ और जाकर सभी भिक्षूओं को पुठाकार धंब सभाभवन में इकत्रित परो मैं अपना अंति मुपदेश वहीं दूगा नहीं चल सकते हैं जब तक तुम स्वेम वो पथना बन जाओ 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 पुठाकार खीए जाओ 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 कु Lea अभाल हमेला देंगे अभश्य देंगे अभश्य देंगे आज फिर आपने भिख्षा में मिला हुआ सब कुछ बाट दिया इन बच्चों को खाते देख मेरा पेट भर क्या अनन्द है गुरुदेव आसपास के सारे भिख्षों और भिख्षोनिया महावन के कुठागर सब अभवन में कत्रित हो रहे हैं आप चलेंगे वहाँ वेशालिक कितनी सुन्दर है आनन्द मैं इसे अंतिम बार देख रहा हूँ आनन्द जिस प्रकार सर्प अपनी केंचुली छोड़ नया रूप लेता है उसी प्रकार तुम्हें भी अपने भूतकाल को छोड़ते रहना हूँ आज के उपदेश के पश्चात हम पावा की और चलेंगे आनन्द जो भी सद्धर्म के मार्क से जुड़ना चाहे, उसके लिए हमारे संग के दुआर खुले हैं, फिर वो चाहे किसी भी वर्ण का ही क्यों न हो, कोई बहित्भाव नहीं होगा. विशाल नदी की एक अकेली धारबन मैं बहे चला था, अब कितनी अनेक धारें इस प्रभा में जुड़ती चाह रही हैं. भागीनी, क्या ये सत्य है कि तीन महा पश्चात, बुद्ध महा परिनिर्वान लेंगे? हाँ, ये तो उनकी क्रिपा और करुणा है, जो अन्तिम बाहर उपदेश दिने के लिए यहाँ पर आए हैं. बुद्ध के जाने के बाद हमारा जीवन कैसे बिदेगा? ये सोच कर भी मैं कहां पुढ़ती हूँ? आज मैं देख पा रहा हूँ कि कैसे एक-एक बून्द मिलकर सागर बनता है. तीन सत्य हैं, जिन्हें आपको जन जन तक पहुंचाना हैं. उदार रिदय, दयालू वचन, और सेवा में अरजित जीवन और करुणा. ये तीन ही मंत्र हैं, जो मानवता का नव निर्मान करेंगे. हर प्राणी से करुणा रखना, धनी हो या निर्धन, सब के जीवन में पीड़ा होती. किसी के कम, तो किसी के अधिक. मेरे प्रिये भिक्षूं और भिक्षूनियों, मैंने आज तक जो भी आप सब को सिखाया है, उसका ध्यान पूर्वक अध्यन करना, उसे अनुभव करना, सतत अभ्यास करना, स्वेम जाचना और परखना, उसके बाद ही मानवता में बाटना. परम सत्य का ज्यान, आने वाली पीडियों तक पहुँचे, इसका बीड़ा आज आप सभी ने उठाया है. किसी भी बात पर सहजिता से विश्वास मत करना, चाहे वो मेरे ही कहे हुए, वचन ही क्यों न हो? जब तक वो तुम्हारे विवेक और तुम्हारी वेवारिक बुद्धी से मेल न खाएं. मेरे प्रिये भिक्षुओं और भिक्षुनियों धर्म नश्वर है, वो जन्म लेते हैं और मृत्यू को विलीन हो जाते हैं. हर्षण मुक्ती के लिए प्रियास करना, आज से तीन महा पश्चात मैं महा परी निर्वान दूँगा. अनिरूत, हम जब भी भिक्षा लेने जाते हैं, तो कोई न कोई अक्षे बुद्ध के विरुष सुनना पढ़ता है. बुद्ध तो गजराज की गरीमा से चलें, और जिन सबने उन पे मिट्टी फेकी है, हाथ तो उनके मैले हुएं. तुम्हें स्मृति है कि वैशाली के भ्रामन का बुध्य ने कितनी सरलता से उत्तर दिया था। आप विरोधाभास की बात करते हैं, आप पुनरजन्मों को मानते हैं, परन्तु आत्मा को ना करते हैं. यदि आत्मा ही ना होगी, तो पुनरजन्म कैसे होगा? सत्य कहा आपने, किन्तु इसमें कोई विरोधाभास नहीं, आत्मा के बिना पुनरजन्म हो सकता है. कैसे? आपने आम का फल देखा है, यदि उसकी गुठली को हम धर्ती में गाड़ दें, तो वो पुनरजन्म का वरक्ष बन जाती है, जिस पे कई आम आते हैं, तो ये आम का पुनरजन्म होआ ना? आप निराशावादी है, हे आरे, आपका पर्थम सत्य ये है, सर्वम दुखम दुखम, सब दुख है, जन्म दुख है, मरन दुख है, जीवन दुखों से भरा हुआ है, ये निराशावाद नहीं है, तो क्या है? सत्य कहा आपने किन्तु प्रथम आरिक सत्य के पश्चाद मैंने दूसरे आरिक सत्य में कहा दुख का अंत है दुख के अंत की बात करने के लिए मैंने दुख की प्रथम बात की जो मार्ग दुख कैसे दूर किया जाए उसके बारे में बताता हूँ वो मार्ग निराशावादी कैसे हो सकता है आप संसार को तोड़ने आए हैं आप युवाओं को भिक्षू बनाते हैं मैं संसार को तोड़ता नहीं अपी तू संसार के मित्य सुक को छोड़ जीवन के इस तोड़ तक चलने के लिए कहता हूं इस पत पर चलने के लिए बहुत शक्ती चाहिए इस पर केवल महावीर ही चल सकते हैं इस अधा संसार में हाथ में भिक्षा पात्र लिए हर्शन में स्वैम को केंदिरित करना नगरत अलोवार की तेज धार पर चलने के समान कि जदी कोई पुत्र जागा हुआ ना हो तो वो संभावते-परीवार का कल्यान कर सकता है परंतु घैयरी शति पहुंचाने की सभावना अधिक होती है उसी प्रकार विक्षू संफून संसार को अपना परिवार समझते हैं एक जागा हुआ भिक्षू संपूर्ण संसार का कल्यान ही करेगा यह सत्य है आपने दिखाए अहिंशा के मार पे चल सैनिक रक्षा करने के जगा सन्यासी बन गया है नियाय करना चाहते हैं पर वो दोशी बन जाते हैं सत्य कहा आपने किन्तु आहिंसा रूपांतरन है हिंसा से हिंसा को समाप्त नहीं किया जा सकता है हिंसा प्रेम से समाप्त की जा सकती है और यही प्रकर्ति का अटल नियम है हर मनुष्य को मृत्यू से भै लगता है और यही भाव आप सब के अंतर में देखेंगे तो हिंसा का परित्याग स्वेम ही आपके अंतर से हो जाएगा कर दो हो जाएगा है ततागत, आप जानते मुझे इससे में क्या स्मरन हो रहे हैं। एक बाद जब आप अब अबदेश देने आए, तो आपने कुछ ना कहा। एक शब्द भी नहीं। केवल ताल से एक श्वेत कमल का पुष्प उठा सारे भिख्शों को दिखाया। साल के कीचर से कमल के पुष्प की जड़े अभी सनेवी थी। पुष्प सूतर कहा गया। हम तो कुछ ना समझ पाए, पर महाकशप वो आपका संदेश समझ गया। जो शब्दों से कहा जा सकता था, वो मैंने भिख्शों से कह दिया। और जो शब्दों से नहीं कहा जा सकता था, वो मैंने महाकशप को सौब किया। आनन्द, यदि खिले फुलों का चमतकार ध्यान में अपनी मन की आखों से देख लिया, तो पूरा जीवन रूपांतरित हो जाएगा. और समझाए मुनीवर, उश्वेत कमल के पुष्पन अपने जीवन की यातरा का आरंब पानी के अंतर से किया. फिर वो उगा और बढ़ा, और फिर जल के उपरा स्वतंत्र हो उठा. उसी प्रकार मैंने भी इस संसार से उठी परमसत्य के ज्ञान को प्राप्त किया. आनन्द, हमें पावा की और प्रस्थान करना है. हमारे संसारिक भिक्षू चंद ने हमें भुजन के लिए आमंत्रित किया है. हमें जाते जाते उसकी भी इच्छा पून करनी है. तीन सत्य हैं जिने चंड चंड तक पहुचाना है. उदार रिदय, तयालू वचन, सेवा में अरजित चीवन और करना. यही तीन मंत्र मानवता का नव निर्मान करेंगे.